हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप सभी फिट एंड फाइन होंगे। आज ये ray optics के chapter reflection and refraction of light, मतलब प्रकाश के परावर्तन और अपवर्तन से संबंधित लेक्चर थ्री है। लेक्चर सेकंड आपको मिल चुका होगा, ये थर्ड लेक्चर है और इसमें टॉपिक जो कवर की जानी है वो है mirror यानी कि दर्पण, और Type of mirror यानी कि दर्पण के प्रकार, और some important definition related to spherical mirror मतलब गोलीय दर्पण से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएं। ये आपकी टॉपिक है, आज इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। और अब इसमें जो पहला चर्चा का विषय है इसे हम हटा ही देते हैं, वो है type of mirror. Type of mirror के बारे में हमें सबसे पहले जानना है। बेसिकली जो हम लोग टाइप यूज करते हैं mirror की, वो दो टाइप यूज करते हैं, प्लेन mirror यानी कि समतल दर्पण और स्फेरिकल mirror मतलब गोलीय दर्पण। ये दो टाइप हम लोग बेसिकली यूज करते हैं और जिनके बारे में हमें ट्वेल्थ तक की क्लास में पढ़ना भी है। और वैसे तो गोलीय दर्पण की आज मॉडर्न टेक्नोलॉजी को देखते हुए बहुत सारे टाइप के गोलीय दर्पण बनाए जा रहे हैं, लेकिन बेसिक रूप से जो यूज किया जा रहा है वो समतल दर्पण और गोलीय दर्पण। समतल दर्पण तो आप जान ही चुके होंगे, समतल दर्पण पिछले टॉपिक जो कवर की गई थी उसमें समतल दर्पण पे ही प्रकाश के परावर्तन को दर्शाया गया था। यानी कि एक ऐसा समतल परावर्तक पृष्ठ होता है जिससे प्रकाश का परावर्तन होता है। यानी कि समतल दर्पण क्या होता है, एक प्लेन, एक लेवल, एक लेवल रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है जिसे हम समतल दर्पण कहते हैं। और दूसरा है स्फेरिकल mirror, यानी कि स्फेरिकल mirror मतलब क्या होता है इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। अगर हम किसी खोखले गोले को काट कर उसके किसी भाग के एक तल पर पॉलिश कर दें तो इसके दूसरी ओर का परावर्तक पृष्ठ अपने आप, यानी कि दूसरी ओर का जो पृष्ठ है वो अपने आप एक परावर्तक पृष्ठ बन जाता है। यानी कि कहने का मतलब ये हुआ कि अगर ये एक हमारा गोला है, ये एक गोला है, खोखला गोला, और इसे हम किसी तरह से किसी एक पार्ट को कट करें और इसके एक तरफ पॉलिश कर दें तो इसके दूसरी तरफ का जो पृष्ठ होगा वो परावर्तक पृष्ठ बन जाता है। तो ऐसे दर्पण को हम क्या कहते हैं, गोलीय दर्पण कहते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया है, कि गोलीय दर्पण की भी हम परिभाषा बोल रहे हैं, इसको आप लोग कंसिडर करिएगा। यदि हम किसी खोखले गोले को काट कर उसके एक भाग पर कलई कर दें तो दूसरी ओर का जो पृष्ठ होता है वो हमारा परावर्तक पृष्ठ बन जाता है। तो इस प्रकार बने दर्पण को हम गोलीय दर्पण कहते हैं। अब यहाँ पे इसकी जो टाइप है वो बेसिकली concave और convex है, मतलब concave mirror और convex mirror. हमें तो फोकस करना इसी पॉइंट पे, इसी के बारे में पढ़ना भी है। अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण ये क्या होता है ये भी जानते हैं। अच्छा, सबसे पहले हम लोग दर्पण समझ लेते हैं। दर्पण के बारे में बात करनी चाहिए कि दर्पण क्या होता है। मतलब ऐसा परावर्तक पृष्ठ जिससे प्रकाश का अधिकांश भाग परावर्तित हो जाए, उसी को हम लोग दर्पण कह सकते हैं। वही हमारा दर्पण है। यानी कि ऐसा परावर्तक पृष्ठ, वो कैसा भी हो, कुछ भी हो, हमें इससे मतलब नहीं है वो किस मटेरियल का है, क्या है, कैसे है, इससे भी मतलब नहीं है। मतलब कोई ऐसा परावर्तक पृष्ठ हो जिससे प्रकाश का अधिकांश भाग परावर्तित हो जाए, उसको हम दर्पण कह सकते हैं। या कोई ऐसा पृष्ठ आपको दिखाई पड़े जहां से प्रकाश का अधिकांश भाग क्या हो जाए, परावर्तित हो जाए, तो वो हमारा क्या है, दर्पण है। ये जरूरी नहीं है कि वो हमारा शीशे का ही होना चाहिए, नहीं, नथिंग, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो स्फेरिकल समतल दर्पण तो मैंने बता ही दिया कि समतल दर्पण क्या होता है। समतल दर्पण के बारे में भी आप लोग जान चुके हैं। गोलीय दर्पण में ही आपको अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण के बारे में डिटेल में पढ़ना है। तो जैसा कि अभी परिभाषा में हमने बताया कि गोलीय दर्पण क्या है कि अगर हम किसी खोखले गोले को काट लें, उसका कोई भाग काट कर लें, जैसे यहाँ पे M one and M two हमने दो भाग कट किए हैं, और काट कर उसके एक सरफेस पे हम पॉलिश कर दें, तो इसका इंटरनल वाला पार्ट, ये वाला पार्ट जो मैंने एरो से दिखाया है, ये हमारा क्या है, अवतल परावर्तक तल है। यानी कि अवतल मतलब झुका हुआ परावर्तक तल है, और ये हमारा एक भाग इसका क्या है, परावर्तक तल बन जाता है। तो इसको हम क्या कहेंगे, गोलीय दर्पण कहेंगे। अब ये कौन सी टाइप है ये अभी डिक्लेयर हो जाएगी। अगर हमने क्या किया है, पॉलिश उस भाग के उभरे हुए तल पर किया है, अर्थात परावर्तक तल हमारा अंदर की तरफ है, यानी कि झुका हुआ तल हमारा क्या है, परावर्तक तल है, तो ऐसे दर्पण को हम कहेंगे अवतल दर्पण। क्लियर हुआ होगा। यानी कि अवतल दर्पण की परिभाषा अगर बोलें तो ध्यान से सुनिएगा कि गोलीय दर्पण का यह एक प्रकार है जिसके उभरे हुए भाग पर पॉलिश की गई होती है और प्रकाश का परावर्तन झुके हुए तल से होता है, तो ऐसे दर्पण को हम क्या कहते हैं? अवतल दर्पण कहते हैं। फिर से परिभाषा रिपीट करता हूं। वह दर्पण, वह गोलीय दर्पण जिसके उभरे हुए भाग पर पॉलिश की गई होती है और परावर्तन, प्रकाश का परावर्तन दबे हुए मतलब झुके हुए तल से होता है, तो उस दर्पण को हम क्या कहते हैं? अवतल दर्पण कहते हैं। क्लियर हो गया होगा। यहाँ पे आपको ये चीज़ दिखाई पड़ रही है, इसके उभरे हुए भाग पर पॉलिश की गई है और प्रकाश का परावर्तन यानी कि जो भी प्रकाश की किरणें आएंगी वो इसके झुके हुए भाग से परावर्तित होंगी, तो ऐसे दर्पण को हम क्या कहेंगे? अवतल दर्पण। उत्तल दर्पण की बात करें, गोलीय दर्पण का वह भाग जिसके अवतल भाग पर यानी कि झुके हुए तल पर पॉलिश की गई होती है और प्रकाश का परावर्तन उभरे हुए तल से होता है, तो ऐसे दर्पण को हम उत्तल दर्पण कहते हैं। ये भी बात क्लियर हुई। एक बार फिर से रिपीट करता हूं कि गोलीय दर्पण का वह भाग जिसके दबे हुए तल यानी कि अवतल भाग पर पॉलिश की गई होती है और प्रकाश का परावर्तन इसके उभरे हुए भाग से होता है, तो ऐसे दर्पण को हम उत्तल दर्पण कहते हैं। गोलीय दर्पण का वह भाग जिसके अवतल भाग पर, गोलीय दर्पण का वह भाग जिसके अवतल भाग पर पॉलिश की गई होती है और प्रकाश का परावर्तन उभरे हुए तल से होता है, तो ऐसे दर्पण को हम उत्तल दर्पण कहते हैं। तो ये बात तो क्लियर हो गई होगी सभी लोगों को। अब यहाँ पे ये वाला जो पार्ट आपको दिखाई पड़ रहा है, ये वाला पार्ट, आप अवतल दर्पण या उत्तल दर्पण जब भी बनाएंगे तो अवतल दर्पण आप ऐसे बनाइएगा। ये आपका है अवतल दर्पण, यहाँ से लिखिएगा एम वन, यहाँ से एम टू, मतलब ये गोलीय दर्पण, गोलीय दर्पण है जिसमें ये अवतल दर्पण है। इस तरह से आप बना सकते हैं। ये कौन सा दर्पण है? अवतल दर्पण।
अगर इस तरह से नहीं बनाना है तो आप सिंपल ऐसा बना सकते हैं कि इस पर पॉलिश कर दें, इसको लिख दें एम वन एंड इसको लिख दें एम टू, बस ये भी आपका हो जाएगा अवतल दर्पण। उत्तल दर्पण भी इसी तरह से आप बनाएंगे जिस तरह से यहाँ पे बना है। ये इसके इंटरनल वाले पार्ट पे आप पॉलिश कर दें और यहाँ पे लिखें एम वन एंड यहाँ पे M two. M one M two is a part of a hollow spherical mirror. तो यहाँ पे आप बस इतने में आप ये उत्तल को बता दें। ये उत्तल और अवतल दर्पण की जब परिभाषाएं लिखेंगे तो उसमें ये दोनों फिगर ड्रा कर लीजिएगा। ये उत्तल और अवतल दर्पण को दर्शाते हैं। अब दर्पण से संबंधित जो कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएं हैं उनके बारे में चर्चा कर लेते हैं। अच्छा, एक चीज़ और यहाँ पे नोट करनी है कि जो प्रकाश का परावर्तन आप लोगों ने पीछे पढ़ा है वो आपने देखा होगा कि जब हमने प्रकाश का परावर्तन बताया था तो वहाँ पे एक प्लेन सरफेस था इस तरह से, और यहीं से आपको बताया गया था कि प्रकाश का परावर्तन होगा, ये नॉर्मल है और इस तरह से ये आपका इंसिडेंट रे है, ये आपका रिफ्लेक्टिव रे है और ये आपका नॉर्मल था, इस तरह से बताया गया था। अब यहाँ पे बात ये उठती है कि क्या प्लेन mirror के लिए जो रूल यानी कि जो लॉज रिफ्लेक्शन के थे वही लॉज स्फेरिकल के लिए भी हैं, क्योंकि ये भी तो mirror है। Mirror वो भी था, यानी कि वो भी एक परावर्तक तल था जो mirror की तरह बिहेव कर रहा था, तो ये भी तो हमारा एक स्फेरिकल mirror है। क्या इसके लिए भी परावर्तन के नियम वही होंगे जो समतल दर्पण के लिए हैं? तो आंसर है यस, सब कुछ वही रहेगा। बस आपको थोड़ा सा सोचना इसमें ये है कि आपके दिमाग में बात ये आ रही होगी कि किस तरह से, तो ऑब्वियसली आप यहाँ से समझिए इसको। ये सपोज कर लीजिए कि आपका एक क्या है, स्फेरिकल mirror है जिसमें आप इसको अवतल दर्पण बना रहे हैं। ये इसका क्या था, सेंटर, मतलब ये जिस गोले को काट कर बनाया गया था उसका जो सेंटर होगा वही इस भाग का भी सेंटर होगा। जैसे यहाँ पे देखो, अगर यहाँ पे इस भाग का, इस पूरे गोले का सेंटर ये है तो इस भाग का सेंटर तो भी यही होगा। क्लियर हो गया। अगर कोई भी लाइट रेज इस पार्ट पर, यानी कि यहाँ पे मैं बताता हूँ कि कोई भी लाइट रेज यहाँ से चले और इसके किसी भी भाग पर जाकर इंसिडेंट हो ऐसे या ऐसे, या फिर हम यूं कह लें कि ऐसे, तो ये सभी किसका काम करेंगे? नॉर्मल का। अभिलंब का काम तो यही करेंगे। बात समझ में आ रही है कि नहीं? अब थोड़ा सा आप सोचिए कि नॉर्मल का काम ये क्यों करेंगे, क्योंकि आपने नाइन्थ या टेंथ क्लास में ये पढ़ रखा होगा मैथमेटिक्स में कि जो किसी भी वृत्त की या किसी भी यहाँ पे गोले की बात की जा रही है, वो जो त्रिज्या है ना, यहाँ पे एज ए स्फेरिकल mirror, ये एक हमारा रिंग टाइप में होगा या जो भी है, ये इस पे क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है ना, ये 90 90 बनाएगा ना, इसके इस पृष्ठ से कैसा बनाएगा 90, तो ये अभिलंब का काम कर जाएगा। तो यहाँ से अगर इसको मिलाएं तो ये अभिलंब है, और इस वे में अगर लाइट आकर इस पे इंसिडेंट हो रही है तो रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी उसी डायरेक्शन में, ठीक है। तो अभिलंब अगर मान लीजिए ड्रा भी करना है आपको, तो मान लीजिए यहाँ से लाइट रेज नहीं भी आ रही है तो अभिलंब आप ऐसे खींच सकते हैं, और लाइट रेज अगर यहाँ कहीं से आ रही है ऐसे, तो ये रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी उसी एंगल पर ऐसे। तो शायद अब बातें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। तो इसमें कुछ भी डिफरेंस नहीं है, जो इंसिडेंस एंगल है उसकी वैल्यू क्या है, रिफ्रैक्टिव एंगल के बराबर है, आई बराबर आर के है, और ये आपका नॉर्मल का काम कर जाएगा अगर इसको हम ज्वाइन कर देंगे इसके सेंटर से, इस वाले पार्ट को। तो जो नियम प्लेन mirror के लिए है वही स्फेरिकल mirror के लिए है। किस लिए? रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट में, यानी कि लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन वही है सेम स्फेरिकल mirror के लिए भी जो प्लेन mirror के लिए था। तो चलिए अब सम इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस पे चलते हैं, कुछ इसकी महत्वपूर्ण परिभाषाओं के बारे में बात करते हैं। तो चलिए आगे बात करते हैं। अब यहाँ पे हमने दो गोलीय दर्पण के जो प्रकार हैं उनको बना के रखा है, अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण। इसमें सबसे पहले बात आती है कि दर्पण का ध्रुव क्या है, है ना, इसको परिभाषित करना है, यानी कि इसको पोल कहते हैं। इसका इंडेक्स है पी, इसको इन शॉर्ट पोल, पोल और इन शॉर्ट में इसको पी से डिनोट किया जाता है दर्पण के ध्रुव को। और ये है क्या, इसकी परिभाषा क्या है, तो ध्यान से सुनिएगा। दर्पण के परावर्तक तल, ये दर्पण का परावर्तक तल है, दर्पण के परावर्तक तल के मध्य बिंदु को दर्पण का ध्रुव कहते हैं। एम वन एम टू हमारा क्या है, ये दर्पण का परावर्तक तल है। इसके जो मिडिल मोस्ट पॉइंट है, इसका जो बीचों बीच भाग है, यानी कि बीचों बीच में जो एक बिंदु आपको मिलेगा वही इसका ध्रुव कहलाएगा। यानी कि जो भी स्फेयर आप देखते होंगे उसको काट कर अगर हमारा स्फेरिकल mirror बनाया गया है तो उसका जो परावर्तक भाग होगा, उसका जो मध्य बिंदु होगा, उसी को दर्पण का ध्रुव कहते हैं। इसको पी से प्रदर्शित करते हैं। दर्पण के परावर्तक तल के मध्य बिंदु को दर्पण का ध्रुव कहते हैं।
ये आप लिख लीजिएगा, यानी कि पोल को हमने डिसाइड कर दिया है। पोल क्या है, ये हो गया। अब इसके बाद आती है अपर्चर, मतलब द्वारक। दर्पण का द्वारक क्या होता है। अब यहाँ पे जैसे यहाँ पे आपको द्वारक पूछा जाए तो एक बेसिक concept रखिए, द्वारक क्या होता है, यानी कि जितने दर्पण के जितने भाग पर लाइट को इंसिडेंट कराया जा सके उसी भाग को हम द्वारक कह सकते हैं, यानी कि जहाँ से एंट्रेंस पॉसिबल हो और एग्जिट भी पॉसिबल हो तो उसी भाग को हम दर्पण का द्वारक कहते हैं। तो यहाँ से देखिए M one and M two, M one and M two, यानी कि इन एम वन से लेके एम टू तक पर लाइट को इंसिडेंट कराया जा सकता है। इन शॉर्ट बहुत इजी लैंग्वेज में देखिए, तो इसी को दर्पण का द्वारक कहेंगे। यानी कि M one and M two ये आपका क्या है, दोनों में क्या है, ये दर्पण का द्वारक है। तो इसको अगर एज ए डेफिनेशन बोलना हुआ तो आप ऐसा कह लीजिए कि परावर्तक तल का व्यास, परावर्तक तल का व्यास दर्पण का द्वारक कहलाता है। परावर्तक तल का जो व्यास है, ये व्यास, परावर्तक तल का व्यास दर्पण का द्वारक कहलाता है। इसको आप और भी अगर इजीली बोलना है तो गोलीय दर्पण के भाग को दर्पण का, गोलीय दर्पण के परावर्तक भाग को, गोलीय दर्पण के परावर्तक भाग को दर्पण का द्वारक कहते हैं। नहीं तो आप बहुत इजीली आप ये सीधा सीधा जो मैंने पहले बोला वो लिख लीजिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है कि परावर्तक तल का व्यास दर्पण का द्वारक कहलाता है। ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। अब तीसरा पॉइंट है आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर, मतलब वक्रता केंद्र। वक्रता केंद्र, ये जो वक्र है ना, ये कहाँ से बना है, किसी गोले का ही तो भाग है। तो अगर आप जनरल तरीके से सोचे, वक्रता मतलब कर्व्ड सेंटर, जो ये आपको एक कर्व दिखाई पड़ रहा है, इसका सेंटर क्या है, ये जिस गोले को काट कर बनाया गया है उसका जो सेंटर रहा होगा उसी का सेंटर तो इसका भी सेंटर होगा, इसमें कोई डाउट की बात नहीं है। मतलब ये कर्व आपको कहाँ से मिला? किसी गोले से मिला है ना। ये कर्व आपको कहाँ से मिला है? किसी गोले से मिला है। तो इसका जो केंद्र होगा वो उसी गोले का केंद्र होगा। मतलब आप इसको इन शॉर्ट कहें तो एज ए डेफिनेशन इसको बोलें कि गोलीय दर्पण जिस गोले से काट कर बनाया गया होता है उसके केंद्र को ही दर्पण का वक्रता केंद्र कहते हैं। फिर से रिपीट करता हूं, गोलीय दर्पण जिस गोले को काट कर बनाया गया होता है उस गोले के केंद्र को ही दर्पण का वक्रता केंद्र कहते हैं। तो ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। ये तीन पॉइंट्स आपके दर्पण से संबंधित परिभाषाओं में क्लियर हो गए होंगे। आप इसको हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इस टॉपिक में जो भी डिफ़िकल्टीज़ हैं उसको आप हमें कमेंट के थ्रू बता दीजिएगा, हम उसको क्लियर कर देंगे तुरंत। चलिए अब अगला पॉइंट है, चौथा पॉइंट आपका है, पहले प्रिंसिपल एक्सिस देख लेते हैं। प्रिंसिपल एक्सिस के बारे में बात करते हैं। इसको कहते हैं मुख्य अक्ष। मुख्य अक्ष क्या होता है? यहाँ पे देखिए, ये एक लाइन हमने बना के रखी है, यही आपका क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस है। इसी को बोलते हैं मुख्य अक्ष। तो बहुत इजी तरीके से आप देखिए, ये वाली स्ट्रेट लाइन जो आपको दिखाई पड़ रही है, ये दोनों के लिए यही आपका मुख्य अक्ष है। तो इसको इन शॉर्ट अगर बोलना है, एज ए डेफिनेशन बोलना है, तो आप बोलिए कि दर्पण के वक्रता केंद्र और ध्रुव, दर्पण के वक्रता केंद्र और ध्रुव, यहाँ भी दर्पण के वक्रता केंद्र और ध्रुव को मिलाने वाली जो रेखा होती है उसी को हम क्या कहते हैं, मुख्य अक्ष कहते हैं। ठीक है ना, कोई दिक्कत है? या ऐसा बोल लेते हैं कि दर्पण के वक्रता केंद्र और ध्रुव से होकर जाने वाली से होकर जाने वाली सीधी रेखा को मुख्य अक्ष कहते हैं। जैसा भी आप लिखना चाहें एकदम इजी है। दर्पण के वक्रता केंद्र और ध्रुव को मिलाने वाली रेखा को दर्पण का मुख्य अक्ष कहते हैं, ऐसा भी आप लिख सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरह से लिखना चाहते हैं। है यही कि दर्पण के वक्रता केंद्र और ध्रुव को मिलाने वाली रेखा को मुख्य अक्ष कहते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं। चलिए अब आपका नेक्स्ट टॉपिक है सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया, प्रिंसिपल एक्सिस हो गया, और यहाँ पे अपर्चर हो गया, पोल हो गया। अब नेक्स्ट टॉपिक है आपकी, जिसे आप बोलेंगे radius of curvature. Radius of curvature, इसको बोलेंगे वक्रता त्रिज्या। ये भी बहुत इजी है। यहाँ पे अगर मैं पीसी, पीसी ये जो डिस्टेंस है इसी को बोलेंगे रेडियस ऑफ कर्वेचर। मतलब ये कि आप इसको दो तरीके से बोल सकते हैं, दर्पण के वक्रता केंद्र और ध्रुव। दर्पण के वक्रता केंद्र और दर्पण के ध्रुव के बीच की दूरी को, दर्पण के वक्रता केंद्र और दर्पण के ध्रुव के बीच की दूरी को वक्रता त्रिज्या कहते हैं। एक तो ये बहुत सिंपल लैंग्वेज में हो गया। आप दूसरे तरीके से भी बोल सकते हैं, उस गोले की त्रिज्या को जिसका दर्पण एक भाग है, दर्पण की वक्रता त्रिज्या कहते हैं। मतलब उस गोले की त्रिज्या को, यानी कि जिससे ये आपका दर्पण बना है, उस गोले की जो भी त्रिज्या होगी उसी की त्रिज्या को हम दर्पण की त्रिज्या भी कहते हैं, यानी कि जिससे ये काट कर बनाया गया है। आपको ये बातें समझ में आई? मतलब उस गोले की त्रिज्या को जिसका दर्पण एक भाग होता है, उस गोले की त्रिज्या को जिसका दर्पण एक भाग होता है, जिसका दर्पण एक भाग होता है, दर्पण की वक्रता त्रिज्या कहते हैं। ये भी आप स्पेशली, अ, कह सकते हैं, दोनों सही है। इसको आर से डिनोट किया जाता है, यानी कि इसका सिंबल है कैपिटल आर इन mirror. तो सेंटर ऑफ कर्वेचर को ऐसे कैपिटल सी से डिनोट करते हैं। यहाँ पे ये पॉइंट्स आप देख रहे हैं जिस पर हमने लेटर्स लिखे हुए हैं। तो ऐसा भी कह लीजिए आप इसको, अगर ऐसा कहना चाहते हैं तो ये रेडियस ऑफ कर्वेचर की ये भी इजी डेफिनेशन बनेगी कि गोलीय दर्पण जिस गोले का भाग होता है उसकी त्रिज्या गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या कहलाती है। गोलीय दर्पण जिस गोले का भाग होता है उस गोले की त्रिज्या गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या कहलाती है।
चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, फोकस एवं फोकस दूरी क्या है। फोकस एवं फोकस दूरी, वैसे जो ये टॉपिक्स हैं इनके बारे में आप कक्षा दस में शायद पढ़ चुके होंगे या नहीं पढ़े होंगे तो फिर से ये आप पढ़िए क्योंकि इसकी आपको ज़रूरत है। फोकस एवं फोकस दूरी क्या होता है, पहले हम फोकस जानते हैं। मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली किरणें परावर्तन के पश्चात, ये मुख्य अक्ष के समांतर जो चलने वाली प्रकाश की किरणें हैं, मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली प्रकाश की किरणें गोलीय दर्पण से परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के जिस बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत होती हैं या जिस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती हैं, अभी हम जिस बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत होती हैं या जिस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती हैं उसी बिंदु को दर्पण का या गोलीय दर्पण का फोकस कहते हैं। देखिए आप अगर अवतल दर्पण की बात करेंगे, अवतल दर्पण, तो अवतल दर्पण में ये मुख्य अक्ष के किसी बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत होंगी, लेकिन उत्तल दर्पण की अगर बात करेंगे, जब उत्तल दर्पण की जब बात करेंगे आप उत्तल दर्पण की, तो उत्तल दर्पण में आप ये पाएंगे कि आपको ये लगेगा कि ये किसी बिंदु से आती हुई प्रतीत हो रही है परावर्तन के पश्चात। ये देखिए परावर्तन हो गया, लेकिन इसको बैकवर्ड एक्सटेंड करेंगे तो यहाँ से इस बिंदु से आती हुई आपको प्रतीत होंगी। तो ये पॉइंट्स हैं। इसलिए फोकस, फोकस को आप कैसे डिसाइड करेंगे कि मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली प्रकाश की किरणें गोलीय दर्पण से परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के जिस बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत होती हैं या जिस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती हैं उस बिंदु को दर्पण का फोकस कहते हैं। इसे कैपिटल एफ से, इसे कैपिटल एफ से डिनोट करते हैं, यानी कि इसे कैपिटल एक्स एफ से व्यक्त करते हैं। अब इसी वक्त फोकस दूरी भी देख लेते हैं। फोकस दूरी क्या होता है? फोकस ये आपका है और ये है ध्रुव। तो शायद इसमें से मैक्सिमम लोग जान चुके होंगे कि फोकस दूरी को हम क्या कहने वाले हैं। तो दर्पण के ध्रुव से फोकस तक के बीच की जो दूरी होती है, दर्पण के ध्रुव से फोकस तक की दूरी को दर्पण की फोकस दूरी कहते हैं। दर्पण के ध्रुव से फोकस बिंदु के बीच की जो दूरी होती है दर्पण की फोकस दूरी होती है। कैसे भी आप लिखिए, लेकिन इसको इस टाइप के एफ से डिनोट करते हैं।
ये इस टाइप का एफ और ये एफ डिफरेंट रखिएगा, इसको एफ से इसको भी डिनोट करते हैं। यानी कि आप ये लिखेंगे कि यहाँ पे जो पी एफ है दोनों में, ये पी एफ क्या है, फोकस दूरी है, फोकस दूरी है, यानी कि जिसे आप इस वाले एफ से सिंबलाइज करेंगे। और ये वाला जो एफ है ये आप फोकस, फोकस के लिए यूज करेंगे। अब आपकी आखिरी परिभाषा है दर्पण से संबंधित जो परिभाषाएं आप पढ़ रहे हैं, इसमें लास्ट है फोकस तल। फोकस तल, इसके बारे में आपको पढ़ना है। इसको फोकल प्लेन बोलते हैं, फोकस प्लेन भी लिख सकते हैं, फोकस प्लेन, फोकल प्लेन भी कहेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो फोकस तल क्या है आप इसके बारे में समझ लीजिए। मुख्य अक्ष के लंबवत, दोनों में, दोनों दर्पण के लिए बात कर रहे हैं, मुख्य अक्ष के लंबवत फोकस से गुजरने वाले ऊर्ध्वाधर अभिलंबवत तल को, ऊर्ध्वाधर अभिलंबवत तल को दर्पण का फोकस तल कहते हैं। फिर से रिपीट कर देते हैं, मुख्य अक्ष के लंबवत फोकस से होकर गुजरने वाले ऊर्ध्वाधर अभिलंबवत तल को फोकस तल कहते हैं। जैसे यहाँ पे इसको अगर मैं सिंबलाइज कर दूँ F one and F two, F one and F two, तो ये आपका हो जाएगा फोकस तल, है ना। ये ऊर्ध्वाधर है, मुख्य अक्ष के अभिलंबवत है, इस तल को हम क्या कहेंगे, फोकस तल कहेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। आप ए, सभी वीडियो को देखिए, जिस पॉइंट में आपको दिक्कत लगे आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए, अपने रिमार्क्स ज़रूर भेजिए, जिससे हम और बेहतर आपके लिए कर सकें। Thank you.